Friends once again welcome back to the channel friends आज बहुत इनएक्सपेंसिव तरीके से और घर पर ही रखी चीज़ों से हम अपने घर को भी सजाएँगे और balcony garden को भी सजाएँगे। यानी कि मैं कर रही हूँ कुछ छोटे छोटे से DIY जो बहुत ही करने में भी इजी है और बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली है। बोलो तो Zero budget कॉस्ट में है। तो आपको कौन सा DIY सबसे अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो कहीं भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
फर्स्ट प्रोजेक्ट बनाने के लिए फ्रेंड्स देखिए मेरे पास एक ये फेस सीरम की बोतल रखी थी और ये काफ़ी समय से खाली रखी हुई थी, लेकिन इसका जो कलर था वो बहुत अच्छा था, ब्लू कलर तो मैंने इसको डिस्कार्ड नहीं किया है। तो आज इससे कुछ DIY कर रही हूँ। तो देखिए मैंने कुछ गोल्ड, ये सॉरी सिल्वर कलर के बीड्स ले लिए हैं और ये बोतल पे हम स्टिक कर देंगे ग्लू लगा के। तो देखिए ये बनने में बिल्कुल झटपट बन जाएगा और ना ही आपका कोई खर्चा लगा है फ्रेंड्स, लेकिन देखने में बिल्कुल यूनिक होगा क्योंकि इसमें हमारी क्रिएटिविटी झलकती है। तो आपको ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स घर सजाने के लिए कि आप महंगे महंगे मार्केट से ही आर्टिकल लेके आए, आप अपनी थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखाइए और अपना घर सजा सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें मनी प्लांट लगा लिया है, तो ये मेरा क्यूट सा एक छोटा सा प्लांटर बन गया है, तो कितना अच्छा लग रहा है। और नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए फ्रेंड्स मैंने कुछ ये ईयरबड्स लिए हैं और जो कॉटन लिपटा हुआ हिस्सा होता है मैं उसे कट कर रही हूँ। तो आपको जितना जिस हिसाब से ये DIY करना है उस हिसाब से उतने ही आप कट कर लीजिए। मैं फाइव फाइव के टू सेट करूँगी और अलग से फिर दो ईयरबड्स ले लूँगी। एक्चुअली तो हम एक फ्लावर बना रहे हैं ईयरबड्स से, जो बनने में बहुत सिंपल है लेकिन देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। तो एक देखिए हमने ये स्टिक ले ली है और अब किस तरह से देखिए हम इसको स्टिक करेंगे कि जो हमारी ईयरबड है इसके चारों तरफ हम ग्लू लगा लेंगे। और अब फिर जो हमने ये जो फाइव कट किए थे वो हम इस तरीके से स्टिक करते जाएंगे। तो अगर आपके पास ग्लू गन है तो उसका यूज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ आप फेविकोल की ये जो ऑल फिक्स आती है ये भी अच्छे से काम करती है, या तो फिर फेविबॉन्ड का यूज़ कर लीजिए। तो इससे ये अच्छे से स्टिक हो जाएंगे। तो देखिए मैंने दो फ्लावर बना लिए हैं, आप चाहे तो ज़्यादा भी बना सकते हैं, आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। और अब इसको थोड़ा सा और फ्लावर का कलर ऐड करने के लिए मैंने एक्रेलिक कलर लिया है और इसके सेंटर में हम ये येलो कलर का मैंने यूज़ किया है, ये कर लेंगे। और फ्रेंड्स एक मैंने ये अपनी जो एक्रेलिक कलर की बोतल खाली हो जाती है तो वो उसका यूज़ कर रही हूँ। और एक देखिए स्ट्रॉ मैंने ले ली है और जो हमारे बोतल की साइज है उस मैंने कट कर लिया है इसको।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास स्ट्रॉ नहीं है इस तरीके की तो आप जो कुल्फ़ी की डंडी आती है ना, या फिर जिसे हम बैम्बो स्टिक बोलते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो हमारी बोटल्स के चारों तरफ़ मेरे को ये स्टिक करनी है तो मैं उतना ही मतलब इसको कट कर रही हूँ और फिर चारों तरफ़ इसको स्टिक कर दूँगी ग्लू लगा के। तो ये बिल्कुल आराम से ये स्टिक हो जाएँगी फ्रेंड्स। और ये आप अपने मिनिएचर garden में इसको लगाइए तो ये बहुत खूबसूरत लगेगा। ये हम एक छोटा सा वेस बना रहे हैं और फिर जो हमने इसमें, हमने जो फ्लावर बनाए थे वो इसके अंदर हम स्टिक कर देंगे। तो ये छोटा सा क्यूट सा एक हमारा DIY बनकर रेडी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर जैसे मुझे ये थोड़ा ऊपर का पोर्शन खाली दिख रहा था तो थोड़ा अच्छा नहीं लगा। तो उसके बाद मैंने कुछ स्टोन्स लिए हैं जो मेरे पास रखे थे, कुंदन जो, और इस तरीके से ऊपर मैं इनको फेविकोल से भी ये तो आराम से हो जाएँगे। तो मैं इनको स्टिक कर दिया है चारों तरफ़। तो देखिए अब ये कितना खूबसूरत लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, है ना? <laughs> बिल्कुल इजी वाले DIY बच्चा भी इन्हें बना सकता है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए फ्रेंड्स मैंने कुछ आइसक्रीम स्टिक्स इकट्ठी कर रखी थी तो उन्हीं का यूज़ कर रही हूँ। देखिए, ये DIY मैं पहले कर चुकी हूँ और आपको सिर्फ़ आइडिया दे रही हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं। देखिए तो स्टिक्स को इकट्ठा कर लिया मैंने और फिर उसके बाद कुछ ये, सॉरी, आप कोई भी कंटेनर ले लीजिए, प्लास्टिक का हो या फिर कोई कार्डबोर्ड का हो। तो मैंने ये प्लास्टिक का एक बॉक्स कट कर लिया था और देखिए इस तरीके से मैं अपने ये स्पून्स का यूज़ कर रही हूँ। एक का फेस ऊपर रखना है और एक का नीचे रखना है। देखिए इस तरीके से हमें नहीं लगाना है, एक को ऊपर की साइड और एक को नीचे की साइड। इस तरीके से हम लगाएँगे तो ये बिल्कुल अच्छे से स्टिक हो जाएँगी। जैसे देखिए, जैसे आप सीधी सीधी लगा दोगे तो फिर ऊपर जैसे स्पेस बच जाता है। तो इस तौर देखिए मेरी थोड़ी सी उस समय जब मैंने बनाया था तो मेरे पास स्पून कम पड़ गई थी, तो अभी मैं इसको बाद में लगा दूँगी। और देखिए ऊपर और नीचे मैंने लेस का यूज़ किया है। तो लेस का यूज़ करने से जो हमारी स्टिक्स है उनको भी एक मजबूती मिल जाएगी। तो आप इसे एज अ ऑर्गेनाइज़र यूज़ कर लीजिए, बहुत सुंदर ही बन गया है। अभी देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक ये आप कोई भी थ्रेड ले लीजिए, मैक्रमे थ्रेड हो या फिर कोई भी। तो मैंने ये मेरे पास एक वाइट रोप रखी थी, उसका यूज़ किया है। और ये एक दही का डब्बा था प्लास्टिक का, जो बहुत मजबूत था। तो सिंपल सा DIY है, देखिए कितना कलरफुल है, लेकिन बहुत खूबसूरत ये लगा मुझे। और इसके चारों तरफ फिर मैंने एक कलरफुल पॉम पॉम यूज़ कर लिए हैं और वही हमारा ग्लू लगा के हमने इसको स्टिक कर लिया है।
तो देखिए हमारा बिल्कुल इनएक्सपेंसिव वे में और बिल्कुल आज समय की भी बिल्कुल मतलब सारे जो DIY है झटपट आपके बन जाएंगे, टाइम भी सेव हो रहा है आपका, बिल्कुल टाइम नहीं लेंगे। और आप इनमें बच्चों को भी इन्वॉल्व कीजिए, उन्हें भी बहुत मज़ा आएगा। तो मैं इसमें देखिए अपना मनी प्लांट लगाऊंगी, तो इसमें पानी डाल के आप चाहे तो इसको एज अ ऑर्गेनाइज़र भी यूज़ कर लीजिए, चाहे तो एज अ प्लांटर यूज़ कीजिए। तो फ्रेंड्स मैं आपसे मिलूंगी एक और नए और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।